यार हमने तो सोचा था ये budget new regime का game बदल देगा, मगर कुछ खास तोड नहीं निकला इसमें तोड ना सही, लेकिन पुरानी cutting चाहे तो है ही, tax बचाने किन उसके तो बहुत मिलते रहें अरे ब्रो तो कब बताएगा, इन देनों tax बचाना बहुत ज़रूरी यार सिंपल है रे, ATC में कितने options, ULips, PPF, ELSS, FD, Home Loan Interest, इतनी सारी चीज़े हैं, 10 लाग तक का tax saving कर सकते हैं तो NPS तो भूली गई, 50,000 तक का tax बचाओ और retirement की मठाई भी खाओ अरे, हेल्थ का ख्याल रखना भी तो ज़रूरी है, खुद की हो या फैमिली की, और वैसे मेडी क्लेम में 25,000 तक का tax benefit है, सेहत और tax savings बनो हो जाती है और बच्चों को भी तो बोलना पड़ेगा, पड़ा ही लिखाए पर जहन दो, IES, IES बनो, एडुकेशन लोन इंट्रेस का पूरा पैसा बचाओ सकते है EVs पर तो 10 लाग तक के interest की savings हो सकती है, तो जहां पाना, तोफ़ा कभूल करो और HR भी तो रेंटल लाइफ सौट कर रहा है, पैन की भी जरुद नहीं पड़ती है, एक लाग तक Housing लोल इंट्रेस में तो 2 लाग तक का tax benefit है, तो घर बनाओ, और tax भी बचाओ और उसके अलावा, हमेशा के basics तो है ही, Sodexo, Meal Vouchers, Driver Reimbursements, Petrol, Landline Bill, Wi-Fi Bill, यहाद बस अपनी company policy यहाद से benefit लेते हो और donations, NGOs, funds, amount के हिसाब से tax benefits बस बस guys, इतनी तो salary भी नहीं है जितना हम tax saving की बाते कर रहा है Swear bro, so basically tax saving के बहुत रास्ते है बस अपने company के हिसाब से best news का चुनो और budget का इंतिजार मत करो और अपने tax savings पे अभी से loan up ते रो ऐसी होड चाय टाइम finance के लिए hit follow